सभी को नमस्कार। मैं आपको पहली कक्षा के हिंदी के नए शब्दकोश को सांकेतिक भाषा में समझाऊँगा। डाकखाना, टेलीफोन बूथ,
ट्रैफिक लाइट्स.
लाल, पीला, हरा, पुल, आइसक्रीम की दुकान, एटीएम मशीन, भोजनालय, बस स्टैंड। हेलो, आज का विषय क्या है? मेरा शहर। इसके बारे में बताऊंगा। पर दोनों तरफ से गाड़ियां आ जा रही है, जिसमें एक स्कूटर, स्कूटर के पीछे ट्रक, ट्रक के पीछे गाड़ी, गाड़ी के साथ में ऑटो, ऑटो के पीछे एक बस जा रही है। यह दृश्य सड़क का है। के बाईं ओर ट्रैफिक लाइट है। इसकी पहली लाल बत्ती वाहनों को रुकने का संकेत देती है। दूसरी पीली बत्ती इंतजार करने का संकेत देती है और तीसरी हरी बत्ती चलने का संकेत देती है। जैसे ही बत्ती हरी होती है सभी वाहन चल पड़ते हैं। इसके साथ में एक डाकखाना है, जहां एक बच्चा अपने पेरेंट्स को चिट्ठी लिखना चाहता है। उसने चिट्ठी लिखी और डाकखाने में जाके डाल दी। अपने पेरेंट्स को फ़ोन कहाँ से करूं? वो रहा टेलीफोन बूथ। वहां जाकर अपने पेरेंट्स को फ़ोन मिलाया और उनसे बात करके वह बहुत खुश हुआ। वहीं एक आइसक्रीम की दुकान है, जहां बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी लोग जिनको आइसक्रीम खाना बहुत पसंद है, वे वहां जाकर आइसक्रीम खाते हैं और आनंद लेते हैं। यहाँ आइसक्रीम बेची जाती है। एटीएम मशीन, जिन लोगों के पास रुपए ख़त्म हो जाते हैं वो एटीएम मशीन ढूंढकर वहां जाते हैं और अपने मन चाहे जैसे पाँच हज़ार रुपये निकाले और अपने पर्स में डाले। उसके साथ में एक भोजनालय है। जिन लोगों को भूख लगी होती है वो वहां जाकर भोजन खाने का लुत्फ़ उठाते हैं और बहुत अच्छा महसूस करते हैं।
इसके आगे एक बस स्टैंड है, जहाँ एक व्यक्ति बस के आने का इंतजार कर रहा है। जैसे ही बस आती है, वह बस में बैठकर चला जाएगा। पीछे वाली सड़क पर एक पुल बना हुआ है, जिसके ऊपर से लोग आते जाते हैं और नीचे से वाहन। इसको हम क्या बोलेंगे? मेरा शहर। जी हाँ, मेरा शहर।